त्रिकोणमिति से ऑब्जेक्टिव प्रश्न को डिस्कस करने वाला हूं। चलिए शुरू करते हैं। और जितना भी प्रश्न है शर्मा गैस का प्रश्न है, सभी लोगों के पास शर्मा गैस होगा या कोई भी गैस होगा तो इसी तरह का प्रश्न दिया हुआ होगा। पहला प्रश्न, सबसे पहले प्रश्न को समझना है, इसका मान ज्ञात करना है, तो एक बार अच्छा से समझना है, लेकिन इसमें आपको टाइम नहीं लेना है। अगर आप टाइम ज़्यादा देंगे तो फिर बड़ा वाला प्रश्न को सॉल्व करने में आपको टाइम नहीं मिलेगा। तो एक बार मैं समझा देता हूं। तो कोस 48 डिग्री माइनस साइन 42 डिग्री, इसका मान क्या होगा? अगर इस तरह का प्रश्न दिया हुआ है, जैसे माइनस में दिया हुआ रहेगा या बटा में दिया हुआ रहेगा, तो दो में से किसी एक को चेंज करना है। तो इस दोनों में से किसी एक को चेंज करना है, कौन सा फॉर्मूला में चेंज करना है? चेंज क्यों करेंगे? क्योंकि यहाँ पर कोस 48 डिग्री का मान कोई भी नहीं जानता है और साइन 42 डिग्री का मान कोई भी नहीं जानता है। अगर जानते तो उसका वैल्यू रख देते और सॉल्व कर लेते, आंसर आ जाता। तो आपको चेंज करना है इस दोनों में से किसी एक को, तो मैं इसको चेंज कर रहा हूं। अब यहां पर समझिएगा, कोस तो यहाँ पर 48 डिग्री है ना, तो आप इसको क्या लिख सकते हैं, 90 डिग्री माइनस। अब यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर 48 डिग्री है ना, तो यहाँ पर 90 माइनस, इसी को यहाँ पर रख दीजिए, इसमें आपको कोई सोचना नहीं है, यानी कि इसको आप चेंज कर रहे हैं तो 90 माइनस यहाँ पर जो थीटा है ना डिग्री, उसी को यहाँ पर रख दीजिए। इसका मतलब क्या हुआ, देखिए अगर 90 में 42 घटाएंगे तो इतना ही बचेगा। कहने का मतलब है कि 48 को आप 90 माइनस बयालीस लिख सकते हैं, लेकिन इस तरीके से लिखने से फॉर्मूला बन गया। जैसे आप पढ़े होंगे sine 90 degree minus theta, cos 90 degree minus theta, इस तरीके से पढ़े होंगे, फॉर्मूला याद किए होंगे। अब यहाँ पर देखिएगा तो ये तो ज्यों का त्यों है, तो यहाँ पर है 42 डिग्री। देखिए कोस 90 माइनस थीटा तो क्या हो जाएगा, साइन थीटा, ये फॉर्मूला है। तो थीटा इसको पढ़ते हैं तो थीटा कितना है, 42 डिग्री। जब आप किसी एक को चेंज करेंगे ना तो दोनों बराबर हो जाएगा, याद रखिएगा। लेकिन एक चीज आप चेक करिएगा, जैसे यहाँ का थीटा और यहाँ का थीटा जोड़ेंगे तो 90 होगा, और इस दोनों में से किसी एक को चेंज करेंगे, एक को चेंज करेंगे, एक ही को चेंज करना है, तो क्या हो जाएगा, दोनों बराबर हो जाएगा। जब दोनों बराबर हो जाएगा और बीच में माइनस का चिन्ह है तो घट के क्या होगा, जीरो होगा। तो इसमें कलम और कॉपी यूज करने का जरूरत नहीं है, एक बार कॉन्सेप्ट को सीखिए, नहीं तो अगर आप इस तरीके से यूज करेंगे तो टाइम चला जाएगा और फिर बड़ा वाला प्रश्न को सॉल्व करने के लिए टाइम नहीं मिलेगा। तो साइन बयालीस डिग्री माइनस साइन बयालीस डिग्री क्या होगा, जीरो होगा ना, दोनों बराबर है तो जीरो, तो घट के जीरो। तो यहाँ पर देख लीजिए ए ऑप्शन सही है। अब बिल्कुल समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अगला प्रश्न दूसरा नंबर, इसमें भी क्या है, बीच में माइनस है, अगर दो में से किसी एक को चेंज करेंगे तो दोनों बराबर हो जाएगा, लेकिन आपको थीटा को चेक करके देख लेना है कि 90 डिग्री हो रहा है या नहीं। जोड़ने पर तो उनसठ डिग्री और 31 डिग्री को जोड़ेंगे तो 90 डिग्री हो रहा है, तो दो में से किसी एक को चेंज करेंगे तो दोनों बराबर हो जाएगा और बीच में माइनस का चिन्ह है तो घट के जीरो, तो डी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न तीसरा नंबर, सबसे पहले प्रश्न को समझना है, एक बार मैं लिख लेता हूं कितना दिया हुआ है, टेन ए, लेकिन जनरली थीटा दिया हुआ रहेगा, लेकिन यहां पर मैं ए लिखा हूं, बराबर कोट बी। अब यहां पर आपको समझना है, जैसे यहां पर टेन ए बराबर कोट बी है, तो यहां पर थीटा क्या रखेंगे कि दोनों का मान सेम होगा। अब यहां पर समझिएगा तो टेन पैंतालीस डिग्री का मान और कोट पैंतालीस डिग्री का मान क्या होता है, बराबर ही होता है। कहने का मतलब है कि ए के जगह में आपको 45 डिग्री रखना होगा और यहाँ पर बी के जगह में 45 डिग्री रखना होगा, तभी दोनों बराबर होगा, क्योंकि यहाँ पर बराबर का चिन्ह दिया हुआ है। तो अब बोल रहा है कि ए प्लस बी क्या होगा, तो दोनों को जोड़ दीजिए, ए का मान कितना है 45 डिग्री है और बी का मान भी 45 डिग्री है, तो जोड़ देंगे तो कितना होगा 90 डिग्री। देख लीजिए 90 डिग्री कहाँ है, सी ऑप्शन सही है। इस तरीके से सॉल्व करिएगा। अगर कहीं पर डाउट है, कंफ्यूजन है तो कमेंट में लिखिएगा, मैं फिर से समझाने का प्रयास करूंगा। और मैंने टाइम आज बताया था कि 45 दिन है, 45 दिन का यूज कीजिए सही तरीका से, आप अच्छा कर सकते हैं। अगला प्रश्न चार नंबर ना, कोण ए के किस मान के लिए साइन ए एवं कोस ए का मान समान होता है, यानी कि साइन ए, साइन ए और कोस ए का मान समान होता है, किसका समान होता है? अब यहां पर समझिएगा तो कोस तीस डिग्री, कोस पैंतालीस डिग्री, हाँ यहां पर ध्यान दीजिएगा, साइन 45 डिग्री और कोस 45 डिग्री का मान समान होता है, एक ही होता है, आप देखे होंगे, याद किए होंगे, यानी कि एक बटे रूट दो होता है दोनों का। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, यानी कि बी। तो ये तो आपको याद करना होगा, याद रहेगा, सभी फॉर्मूला को याद कर लीजिए और वैल्यू को याद रख लीजिए, तो त्रिकोणमिति का प्रश्न आसान तरीके से सॉल्व हो जाएगा। कहने का मतलब है कि साइन में 45 डिग्री का मान और कोस में 45 डिग्री का मान समान होता है, यही आपसे पूछा गया था। अगला प्रश्न पांच नंबर, इसमें क्या बोल रहा है, कोण ए के किस मान के लिए कोसेक ए और एवं सेक ए का मान समान होता है। तो यहाँ पर क्या है, जैसे साइन 45 डिग्री और कोस 45 डिग्री का मान समान होता है, तो साइन और कोस का ही तो उल्टा यहाँ पर है ना, कोसेक और सेक, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर भी 45 डिग्री ही होगा। तो बी ऑप्शन सही है। एक बार समझिएगा, फिर कभी कोई दिक्कत नहीं है और इसी तरह का प्रश्न एग्जाम में आने वाला है। अगला प्रश्न छह नंबर, छह नंबर, अब यहाँ पर समझिए, ये तो फॉर्मूला है, एक बार मैं फॉर्मूला समझा देता हूँ। साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, तो कोस थीटा, यानी कि यहाँ पर जो थीटा है वही थीटा को लिखते हैं। इसके बाद कोस कोस नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, तो साइन थीटा होता है। और यहाँ पर टेन दिया हुआ है तो टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, तो कोट थीटा होता है, याद रखिएगा। और इसका अब उल्टा भी आप याद कर सकते हैं, तो बिल्कुल समझ में आ गया होगा। तो देख लीजिए टेन नब्बे माइनस ए, तो यहाँ पर जैसे ये मैं क्वेश्चन मोबाइल से लिखा हूँ, जनरली थीटा दिया हुआ रहेगा या ए रहे बी रहे उससे कोई फर्क नहीं है, आपको समझ में आना चाहिए। तो टेन नब्बे माइनस ए बराबर क्या हो जाएगा, यानी कि कोट ए हो जाएगा। टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर कोट थीटा यानी कि कोट ए हो जाएगा। तो कोट ए कहाँ पर है, डी ऑप्शन सही है, डी ऑप्शन सही है। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है और जो भी फॉर्मूला याद करने का है याद कर लीजिए, याद रहेगा तो फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। अगला प्रश्न सात नंबर, इसमें क्या बोला है, अब यहाँ पर देखिए एक फॉर्मूला आप याद किए होंगे, sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है। उसी तरीके से sec square theta minus tan square theta बराबर भी एक होता है। अब इसी फॉर्मूला पर यह प्रश्न आधारित है। अब मैं प्रश्न को लिख लेता हूं, समझने का कोशिश कीजिएगा। तो दोनों में नौ है ना, नौ को कॉमन ले लीजिए, टाइम आपको बर्बादी नहीं करना है। आप यहीं से देख के आप बता सकते हैं कि इसका वैल्यू क्या होगा, नौ होगा, इसका आंसर क्या होगा, नौ होगा। लेकिन समझिए नौ को कॉमन ले लीजिए तो क्या बचेगा, सेक स्क्वायर ए है ना, तो ए लिखिए, जनरली थीटा रहेगा, तो sec square A minus tan square A, तो इसके बराबर में क्या होता है, एक होता है, तो नौ, और इसका वैल्यू एक, तो नौ एकम नौ, यानी कि इसका आंसर नौ हो गया। देखते के साथ ऑब्जेक्टिव प्रश्न को देखते के साथ आंसर बताइए, नहीं तो अगर टाइम देंगे तो फिर बड़ा वाला प्रश्न को सॉल्व करने के लिए टाइम नहीं मिल पाएगा। अगला प्रश्न आठ नंबर, सबसे पहले प्रश्न को समझिए, प्रश्न में क्या दिया हुआ है, यदि टू कोस ए बराबर रूट थ्री तो ए का मान है। अब यहाँ पर देखिए टू कोस ए है ना, और इधर में रूट थ्री है, तो सबसे पहले ये दो को हटाइए, कोस ए, तो दो को हटाएंगे तो रूट थ्री बटे दो। अब कोस थीटा में किसका मान, कोस थीटा में किसका मान रूट थ्री बटे दो होता है, अब याद रखिएगा, जैसे कोस जीरो डिग्री का मान, कोस जीरो डिग्री का मान एक होता है, और कोस तीस डिग्री का मान कितना होता है, तो कोस तीस डिग्री का मान रूट थ्री बटे दो होता है, ये आपको याद रखना होगा। तो कोस तीस डिग्री का मान इतना है, तो तीस डिग्री कहाँ पर है, सी ऑप्शन सही है, यानी कि ए के जगह में कितना होना चाहिए, तीस डिग्री होना चाहिए। बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अगर कहीं पर समझने में प्रॉब्लम हो रहा है तो कमेंट में लिख के बताइएगा। तो बिल्कुल सही है।
अब चलते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। सबसे पहले प्रश्न को समझिए कि प्रश्न में क्या दिया हुआ है। यदि साइन ए बराबर कोस ए, कहने का मतलब है कि साइन ए और कोस ए का मान वैल्यू बराबर है तो ए का मान है। अब आपको समझना है कि साइन में और कोस में किसका मान बराबर होता है, यहाँ पर आपको समझना है। अब ध्यान दीजिएगा, तो 45 डिग्री का ना, यानी कि साइन 45 डिग्री का, साइन 45 डिग्री का मान कितना होता है एक बटे रूट दो, और कोस 45 डिग्री का मान भी एक बटे रूट दो होता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, यानी कि बी ऑप्शन हो जाएगा सही। तो इस तरह का प्रश्न तो पूछा जाता है, यानी कि ए के जगह में क्या रखना होगा कि दोनों तरफ बराबर हो जाए, तो साइन ए के जगह में 45 डिग्री रखना होगा, तो साइन 45 और कोस 45 का मान बराबर होता है, ये आपको समझना होगा। एक बार प्रैक्टिस कीजिए। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहला नंबर में मैंने बताया था अगर माइनस में रहे, जैसे दिया हुआ था कोस माइनस साइन इस रूप में दिया हुआ था ना, तो किसी एक को चेंज करना है। अगर बट्टे में रहेगा ना तो भी किसी एक को चेंज करना है। तो अब यहाँ पर समझिए, एक बार समझ लीजिए, इसमें कलम और कॉपी यूज करने का टेंशन मत लीजिए। अगर यूज किए तो फिर दिक्कत होगा क्योंकि समय नहीं मिलेगा। देखते के साथ आपको इस तरह का प्रश्न को सॉल्व करना होगा। देखिए तो यहाँ पर 18 डिग्री, यहाँ पर 72 डिग्री, ये दोनों को जोड़ेंगे तो 90 डिग्री होगा, 90 होगा। देखिए आठ दो दस, सात एक आठ, एक नौ, नब्बे डिग्री ना। तो इस दोनों में से किसी एक को चेंज करना है। जैसे अगर आप ऊपर वाला को ज्यों का त्यों रहने दीजिए इतना, और नीचे वाला को चेंज करेंगे ना तो साइन 18 डिग्री ही होगा होगा। और ये मैंने पहले पहला नंबर में ही समझा चुका हूं। तो इसको काटेंगे तो क्या होगा, यानी कि एक बचेगा। देखिए घटने के बाद अगर कुछ नहीं बचता है तो वहां पर जीरो लेते हैं, लेकिन कटने के बाद कुछ नहीं बचता है, इसका मतलब एक, तो यहां पर कटेगा तो क्या होगा, एक होगा। ये आपको समझना होगा, नहीं समझेंगे तो मिस्टेक होगा। तो इस तरह का प्रश्न में टेंशन नहीं होना चाहिए। तो देखते के साथ आपको आंसर बता देना है, सिर्फ इसको मिला के देखना है कि ये थीटा को जोड़ने से 90 हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर इस किस ये दोनों में से किसी एक को चेंज करेंगे तो दोनों बराबर ही हो जाएगा और कट के क्या हो जाएगा, यानी कि एक आंसर आएगा। और कॉन्सेप्ट भी मैं चेंज करने के लिए पहले बता चुका हूं, तो इसका आंसर क्या होगा, एक होगा। बी ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न 11 नंबर। अब यहां पर देखिए इसका आंसर बता दीजिए। तो कलम और कॉपी यूज क्यों करेंगे, जब आपको ऑप्शन बताना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है तो हम क्यों बनाएंगे, क्यों हम टाइम को बर्बादी करेंगे, क्योंकि बड़ा बड़ा प्रश्न को सॉल्व करना है ना, तो उसके लिए तो टाइम बचाना होगा। तो यहाँ पर देखिए टेन छब्बीस डिग्री और कोट चौंसठ डिग्री, ये दोनों में से किसी एक को चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, ऊपर नीचे बराबर, तो कट के क्या होगा, यानी कि एक आएगा। तो इसका भी आंसर क्या होगा, एक, यानी कि ए ऑप्शन सही है, ए ऑप्शन सही है। तो बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर देखिए, इसको समझने का प्रयास कीजिए। एक बार मैं यहाँ पर बना देता हूँ इस तरीके से। तो यहाँ पर P है और यहाँ पर Q है और यहाँ पर R है, समझने का प्रयास कीजिएगा। और यहाँ पर 12 सेंटीमीटर और यहाँ पर 13 सेंटीमीटर दिया हुआ है। देखिए अगर इसमें अगर आप सॉल्व करने के लिए गए, आप सोचेंगे कि पहले तो इसका वैल्यू निकालेंगे तब आंसर मिलेगा। आपको कोई वैल्यू नहीं निकालना है, जो फॉर्मूला आप याद किए हैं ना, टेन थीटा बराबर या कोट थीटा बराबर, उसी को यूज करना है। देखिए समझने का प्रयास कीजिएगा एक बार। जैसे क्या है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ tan, tan P minus cot R. यहाँ पर समझने का है और इस तरह का प्रश्न कहीं पर कोई आपको सही तरीके से नहीं बताएगा। और इसीलिए मैं कहता हूं कि जो भी देख रहे हैं दोस्तों में, यारों में, चैनल को शेयर कीजिए ताकि सभी लोग को सही नॉलेज, सही तरीका से पढ़ाई मिल सके। तो देखिए टेन पी, पी कहाँ पर है, यहाँ पर है ना, ध्यान दीजिएगा, या तो टेन पी लिखा जा सकता है या टेन are भी लिखा जा सकता है, लेकिन अगर टेन पी लिखा हुआ है तो आधार आपको इसको मान के चलना है, ये आधार और ये लंब। अगर टेन are यहाँ पर रहता, टेन are, तो आधार इसको मान के चलते। समझ में आ रहा है? अगर समझ में नहीं आ रहा है, अगर डाउट है, कंफ्यूजन है, तो कमेंट में लिख के बताइए, मैं फिर से डिटेल में समझाने का प्रयास करूंगा। तो यहाँ पर टेन पी लिखा है, तो सबसे पहले आपको देखना है कि ये त्रिभुज में पी कहाँ पर है, तो पी यहाँ पर है, तो आधार ये वाला हो जाएगा। तो टेन थीटा बराबर क्या होता है, टेन थीटा बराबर पी बटे बी, तो ये आधार हो गया, ये आधार हो गया, तो आधार को बी से डिनोट करते हैं ना, तो पी ए हुआ और बी ए हुआ, यानी कि लंब ए हुआ और आधार ए हुआ। तो आप लिख दीजिए टेन थीटा बराबर क्या होता है, पी बटे बी, यानी कि लंब बटे आधार, तो लंब ये है, यानी कि अगर यहाँ पर टेन पी लिखा हुआ है तो ये आधार है और ये लंब है, तो लंब कितना है, क्यू आर, क्यू आर लंब, और आधार कितना है, पी क्यू, तो यहाँ पर आप लिख दीजिए पी क्यू। अब यहाँ पर आइए, कोट are है ना, तो आर कहाँ पर है ये सबसे पहले ध्यान देना होगा कि ये तो कभी भी यहाँ पर दिया हुआ नहीं रहेगा, या तो ये रहेगा या तो ये रहेगा। तो यहाँ पर कोट are है, तो कोट are, तो आर यहाँ पर है ना, तब आपको आधार इसको मान के चलना है और इसको लंब मान के चलना है, मान के नहीं, यही होता ही है रियल में। तो अब यहाँ पर समझिएगा, जैसे कोट are लिखा हुआ है तो आधार ये है और लंब ये है, लेकिन कोट थीटा बराबर क्या होता है, टेन का उल्टा, यानी कि टेन होता है पी बटे बी, तो कोट होगा बी बटे पी। तो अब यहाँ पर समझिएगा, तो यहाँ पर कोट are है तो आधार ये हुआ ना, तो कोट थीटा बराबर आधार बटे लंब, तो आधार यही हुआ ना, तो आधार यहाँ पर लिख दीजिए क्यू आर और लंब हो गया ए वाला तो पी क्यू। देखिए दोनों बराबर है, दोनों बराबर है ना। जब दोनों बराबर है और बीच में माइनस का चिन्ह है, अगर कहीं पर 20 माइनस बीस रहेगा तो घट के जीरो ही होगा ना, अगर कहीं पर ए माइनस ए रहेगा तो घट के तो जीरो ही होगा ना। तो यहाँ पर देखिए ये दोनों तो वैल्यू सेम है और बीच में माइनस है तो घट के जीरो ही होगा, तो इसका वैल्यू क्या हुआ, जीरो हो गया। ए ऑप्शन सही है, तो ए ऑप्शन को सही मार दीजिए या आंसर में आप इस तरीके से उत्तर लिखे और ए लिख दीजिए, यही तो लिखते हैं ना। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। अगर कहीं पर डाउट है, कंफ्यूजन है तो कमेंट में बेधड़क लिखिए, मैं फिर से समझाने का प्रयास करूंगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।